हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? आशा करता हूँ आप सब बढ़िया हो और आपके एग्जाम की तैयारी बहुत बढ़िया चल रही होगी। चलिए दोस्त, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए हूँ आप लोगों के लिए और बहुत बारी एग्जामों में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो प्लीज़ ध्यान से देखिएगा। आपको जितने क्वेश्चन आते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन है, नंदा देवी राजजात यात्रा कितने किलोमीटर लंबी यात्रा है? नंदा देवी राजजात यात्रा कितने किलोमीटर लंबी यात्रा है? तो 280 किलोमीटर लंबी यात्रा है ये, ठीक है। कहाँ से शुरू होती है? तो नौटी गाँव से, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। नौटी गांव से शुरू होती है चमोली में, ठीक है। कहीं कहीं क्या होगा, नौटी की जगह कांसुआ भी लिखा होगा, ठीक है। तो कांसुआ गांव और नौटी गांव बर-, अ, एक ही जगह पे है, ठीक है। लेकिन जो शुरू होती है यात्रा वो नौटी गांव के नंदा देवी मंदिर से होती है, ठीक है। कहाँ तक जाती है? तो हेमकुंड तक जाती है ये, ठीक है। हेमकुंड तक ये यात्रा जाती है। कुल कितनी है? 280 किलोमीटर लंबाई है इसकी, ठीक है। विश्व की सबसे बड़ी पैदल यात्रा है ये नंदा देवी यात्रा, ठीक है, इसे याद रखना आप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वरुणी यात्रा का आयोजन कहाँ किया जाता है? वरुणी यात्रा का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तरकाशी में, ठीक है। उत्तरकाशी में किया जाता है। 15 किलोमीटर पैदल यात्रा है ये, ठीक है। ये भी 15 किलोमीटर पैदल यात्रा है, ठीक है। कहाँ से शुरू होती है? तो वरुणा और भागीरथी के संगम से शुरू होती है ये। ये यात्रा वरुणा और भागीरथी के सम-, संगम से शुरू होती है। कहाँ पे है वरुणा और भागीरथी का संगम? तो उत्तरकाशी में ही है, ठीक है। यहीं से ये शुरू होती है और गंगोरी के गंगा तट पर, अ, ख़त्म हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिथौरागढ़ के कुमाऊं क्षेत्र में कौन सी यात्रा आयोजित होती है? तो पिथौरागढ़ के कुमाऊं क्षेत्र में कौन सी यात्रा आयोजित होती है? तो इनमें से कोई नहीं है, ठीक है। देखो जो हिल जात यात्रा है ये एक उत्सव है, ठीक है। क्या है ये? उत्सव है। लेकिन हमें पूछा है कि कौन सी यात्रा होती है, तो इनमें से तो कोई नहीं। वरुणा यात्रा आपने अभी देखा उत्तरकाशी में होती है। नंदा राज यात्रा कहाँ होती है? तो चमोली में होती है। तो पिथौरागढ़ में एक यात्रा है जो मेरे को लग रहा था उसी को वही हो सकती है, तो वो है कैलाश मानसरोवर यात्रा, है ना। आप सबको पता ही होगा कैलाश मानसरोवर यात्रा है जो पिथौरागढ़ में होती है, ठीक है। पिथौरागढ़ से शुरू होती है और क्या होता है इसमें? कैलाश पर्वत होता है जो उसकी परिक्रमा करते हैं लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, उदय शंकर नृत्य एवं नाट्य अकादमी की स्थापना किस वर्ष की गई? उदय शंकर ना-, नृत्य एवं नाट्य अकादमी की स्थापना किस वर्ष की गई? तो 2003 में की गई। कहाँ की गई थी? तो आपको पता होना चाहिए अल्मोड़ा में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, uttarakhand की सबसे प्राचीन जाति कौन सी है? uttarakhand की सबसे प्राचीन जाति कौन सी? तो कौल जाति है। और इन्हें ही क्या बोला जाता है? बहुत बारी क्वेश्चन में पू-, पूछा जाता है कि मुंड तथा सबर किसका, किस, किसे कहा जाता है, ठीक है। तो मुंड तथा सबर भी इन्हें ही कहा जाता है कौल जाति को, ठीक है। मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि जो क्वेश्चन हम कर रहे हैं उससे रिलेटेड अगर एक दो क्वेश्चन और उसके बारे में थोड़ा पता चले, उससे हमारा जो कंफ्यूजन होता है वो दूर हो जाता है और जो रिवीजन होता है वो बहुत मजबूत होने लग जाता है, ठीक है।
चलिए दोस्त शुरू करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, uttarakhand का सबसे बड़ा जातीय समूह कौन सा है? uttarakhand का सबसे बड़ा जातीय समूह कौन सा है? तो थारू, ठीक है, uttarakhand का सबसे बड़ा जाति समूह थारू है। और सबसे छोटी जाति समूह कौन सा है? तो वो हो जाएगी राजी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घर के आगे मंदिर किस जाति समूह की विशेषता है? घर के आगे मंदिर किस जाति समूह की विशेषता है? तो थारू लोगों की है, ठीक, ठीक है, थारू लोगों की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैठान विवाह किसमें प्रचलित है? बैठान विवाह किसमें प्रचलित है? तो ये हो जाएगी थारू लोगों में, ठीक है, बैठान विवाह थारू लोगों में प्रचलित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मातृसत्तात्मक प्रथा किसमें प्रचलित है? मातृसत्तात्मक प्रथा किसमें प्रचलित है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका थारू, ठीक है, थारू लोगों में मातृसत्तात्मक प्रथा है, ठीक है। याद रखिए सिर्फ थारू जनजाति में थोड़ा बहुत मातृसत्तात्मक सामाजिक प्रथा देखने को मिलती है। यहाँ महिलाओं को भी बराबर अधिकार दिए हुए हैं जितने पुरुषों को, ठीक है। बाकी जो सारी और जातियां हैं इन, इनमें पितृसत्तात्मक सामाजिक प्रथा देखने को मिलती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बागनाथ किस जनजाति समूह का प्रमुख देवता है? बागनाथ किस जनजाति समूह का प्रमुख देवता है? तो ये राज जनजाति का प्रमुख देवता है, ठीक है, बागनाथ। और र-, उम, राज जनजाति खुद को क्या बोलते हैं? बनरावत। बनरावत भी इन्हें, इनको ही बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुणिंद वंश का महान शासक कौन था? कुणिंद वंश का महान शासक कौन था? तो अमोघभूति था, सभी को पता होगा, अमोघभूति सबसे शक्तिशाली शासक था कुणिंद वंश का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुलदेई संक्रांत को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? फुलदेई संक्रांत को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये पुष्प दिवस है ना, फुलदेई के टाइम पे हम पुष्प डालते हैं, तो पुष्प दिवस के रूप में अब कुछ महीने बाद आने वाला है फुलदेई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑन कुमाऊं एंड बुक किसने लिखी है? तो ऑन कुमाऊं एंड बुक किसकी बुक है? तो ये डब्ल्यू फ्रेजर की बुक है, ठीक है, डब्ल्यू फ्रेजर की बुक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेरी गंगा होली तुम मैमू आली, यह उक्ति किस राजा ने कहा था? किसने कहा था यह कि मेरी गंगा होली तुम मैमू आली? तो मेदिनी शाह ने कहा था, ठीक है। I hope दोस्तों ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए होंगे, है ना। और इसी तरह से आप अपना रिवीजन करते रहिए, ठीक है दोस्तों। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.